हेलो स्टुडेंट्स टूडें वी वी सॉल्व दौ ग्वार्टिक एक्वेश्चन जैक्स स्क्राइब प्लस 3 एक्स प्लस 5 इस इक्वाल तो जीरो फिर्स्टी वाट्ट्स फॉर्मुला करने के लिए फॉर्मुला क्या है फॉर्मुला है कि हमें डी का वैलू पहले निकालना ह होगा डिस्क्रिमिनेट डी का वैलू क्या होगा वी स्कॉर माइनस फोर रिष्ट यह वैलू निकालते ही अब हम क्या करेंगे क्वाइणिक फॉर्मुला का यूच करेंगे शिरह चाल रूल डैट्स वी प्लस मैनस रूनट वी स्कॉर मैस 4 रज़्श्टी वाई-टू ओए अगर d का value निकाल ले हैं तो यह formula यूज़ करेंगे अगर d का value नहीं निकाले हैं तो direct हम d के space पे b square minus 4ac पुट करके निकाल सकते हैं I mean x is equal to minus b plus minus root b square minus 4ac by 2a तो आईए अभी से solve करते हैं firstly given that x square plus 3x plus 5 is equal to 0 here 1x square I mean the value of a is 1 a का value क्या होगा 1 होगा और b का value क्या होगा b का value 3 होगा c का value क्या होगा c का value 5 होगा तो इस तरह से a b c का value निकाल गया अब हमें क्या करना है d का value निकालना है तो d का value निकालते हैं d का value क्या होगा I mean discriminate discriminate d is equal to b square minus 4ac that's the value of capital D b is b का value क्या है 3 square minus 4 a का value क्या है 1 into c का value क्या है 5 3 का square 9 हो जाएगा minus 4 5 होगा 20 9 में से 20 minus हो जाएगा कितना बचेगा minus 11 that's the value of d अब हम क्या करेंगे yes का value निकालेंगे yes का value क्या हो जाएगा minus b plus minus root d by 2 a is equal to minus b plus minus root d by 2 a is equal to minus b b का value क्या है 3 a plus minus root d का value क्या है minus 11 by 2 into a a का value क्या है 1 है is equal to minus 3 plus minus root 11 को क्या राइट करेंगे root 11 into root minus 1 अब पान में कितना है 2 है root minus 1 का value i write कर देंगे because that's imaginary number यह कौन सा number है imaginary number है that's minus 3 plus minus root 11 i by 2 that's your answer next video में फिर में लेंगे thank you